मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। ऐसे मेरे सभी प्रिय श्रोता, सभी प्रिय दर्शक जो कि सत्य की खोज में रहते हैं, मैं पूरी आत्मीयता के साथ में उनका स्वागत करता हूं। मित्रों, आज का ये जो एपिसोड है ये विशेष रूप से उन लोगों के लिए है जो किसी कोर्ट केस में लंबे समय से फंसे हुए हैं, जबकि वो निरपराध हैं, सही हैं और उनको झूठा फंसाया गया है या उनकी कोई गलती नहीं है, फिर भी वो इसका दंश झेल रहे हैं। अपना बहुत सारा पैसा, अपना बहुत सारा समय वो खराब कर चुके हैं और उनको हासिल कुछ भी नहीं हो पा रहा। मित्रों, मुझे 2-3 दिन पहले एक ऐसा ईमेल प्राप्त हुआ जिसको पढ़ करके मेरी आंखों में आंसू आ गए। जी हाँ, एक ऐसा व्यक्ति जिसका किसी केस से कोई लेना कोई देना नहीं था, वो पिछले 10 सालों से कोर्ट केस में फंसा हुआ है, पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है। उसका जो पैतृक मकान था वो बिक गया है, जो भूमि थी थोड़ी सी वो बिक गई है, पत्नी के जो गहने थे वो भी बिक गए हैं और आज की तारीख में वो एक किराए के मकान में रह रहा है। बहुत पीड़ा होती है मित्रों ऐसा कोई ईमेल जब पढ़ने को मिलता है। कुछ उपाय ऐसे हैं जिसमें हमारा कोई पैसा नहीं खर्च होने वाला और हम अज्ञानतावश उससे अनभिज्ञ हैं, हमें पता ही नहीं है कि ये कैसे करना है। मुहूर्त आधारित जो विज्ञान है, मेरी नजर में और मेरी जहां तक रिसर्च है, सबसे सटीक वो विज्ञान है। वो बीमारी से पहले इलाज की बात करता है। मित्रों, जैसे अगर हम टीका लगवा लेते हैं किसी बीमारी का तो हमें निश्चित रूप से वो बीमारी आगे नहीं होगी। अगर हम सही मुहूर्त में किसी कार्य की शुरुआत करते हैं तो आप निश्चित जानिए कि वो कार्य जो है वो फलीभूत होगा और उसका परिणाम निश्चित रूप से शुभ होगा। अब बात कर लेते हैं कोर्ट केस की। अगर कोर्ट केस कुछ निश्चित नक्षत्रों में, कुछ निश्चित वारों में, कुछ निश्चित तिथियों पर इसके कॉम्बिनेशन में अगर दायर किया जाए, या आपको जो अगली डेट मिलने वाली है वो इस कॉम्बिनेशन की आप प्राप्त करें, तो आप 100% ये निश्चित जानिए कि पहली तारीख से ही आपके फेवर में चीजें होने लगेगी, पर निश्चित रूप से आप उसमें सही होने चाहिए। मित्रों, आइए हम जान लेते हैं। आपको इस बोर्ड पर ये नक्षत्रों के नाम दिखाई दे रहे हैं, ये वारों के नाम दिखाई दे रहे हैं और ये तिथियां दिखाई दे रही हैं। नक्षत्र है ज्येष्ठा, आद्रा, भरणी, पूर्वाषाढ़ा, पूर्व भाद्रपद, पूर्व फाल्गुनी, मूल, आश्लेषा, मघा। वार है बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और तिथियां हैं तृतीया, पंचमी, अष्टमी, दशमी, त्रयोदशी अर्थात तेरस जिसको कहते हैं, और पूर्णिमा। अब आपको उदाहरण के रूप में समझा देता हूं कि अगर आपको अगली डेट चाहिए तो आप ये कोशिश करें कि उस दिन या तो ज्येष्ठा नक्षत्र हो और उसके साथ में बुधवार हो और तृतीया तिथि हो, या फिर मान लीजिए कि मघा नक्षत्र हो, शुक्रवार हो और त्रयोदशी हो। इन तीनों में से कोई भी एक कॉम्बिनेशन, एक चीज इसमें से, एक इसमें से, एक इसमें से, इन तीनों का अगर कॉम्बिनेशन है तो निश्चित जानिए कि उस केस में आपको जीतने से कोई रोक नहीं सकता। मित्रों, ये कुछ इतने सरल उपाय होते हैं जो हम अनभिज्ञता के कारण नहीं कर पाते। अब इससे आगे का एक स्टेप कि जिस दिन मान लीजिए कि कल सुबह आपकी डेट है, इनमें से ही जो आपने चयन की है उसको आपको 100% फलीभूत करने के लिए मां बगलामुखी मंत्र का उससे पहले रात, चाहे जो भी वार पड़ता हो, पहली रात को, जब कल सुबह है तो आज रात को आपको एक माला मां बगलामुखी मंत्र का जाप करना है, जो कि मंत्र मैं अभी आपको बताने वाला हूं। माता बगलामुखी जो है वो शत्रु विनाश के लिए उनका पूजन किया जाता है। तो मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीं ल्रीं बगलामुखी सर्व दुष्टानाम वाचम मुखम पदम स्तंभय जीवा कीलय बुद्धि विनाशाय ओम ल्रीं ह्रीं ओम स्वाहा। इसका अगर आप किसी प्राण प्रतिष्ठित मंत्र चैतन्य युक्त यंत्र के सामने, बगलामुखी यंत्र के सामने आप इसको प्रतिष्ठित को करके जाते हैं तो आप निश्चित जानिए कि कल सुबह जो भी डेट होगी, जो इनमें से आपने चयन की है, वो आपके फेवर का फैसला लेकर के आएगी। मित्रों, यदि आपको हमारा ये कार्यक्रम पसंद आया है तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसका लाभ पहुंचाने के लिए इसको शेयर कीजिए और लाइक करना न भूलिए। अधिक जानकारी के लिए आप फोन पर संपर्क कर सकते हैं या फिर हमारी जो Website है जिसका लिंक भी दिया हुआ है उस पर आप लॉग इन कर सकते हैं। आप स्वस्थ और समृद्धशाली बने रहिए और हमारे अगले कार्यक्रम का इंतजार करते रहिए। नमस्कार, शुक्रिया।